ठीक है, कैसे हैं आप लोग? I am sure कि आप लोग जो है बहुत ही अमेजिंग होंगे। सो गाइस आज जो है एक बहुत ही सिंपल सा नेटवर्क हम डिजाइन करेंगे, लेकिन उसके अंदर हम करने वाले हैं वीलैंस के साथ में काम। और ये जो है मैं आज आपको पूरा कंप्लीट सिंपल एक्सप्लेनेशन दूंगा, लेकिन उसका जो है आपको जो है आंसर करना है कमेंट सेक्शन के अंदर। तो चलिए अभी ये सिंपल, बहुत ही सिंपल नेटवर्क है, उसको कैसे कॉन्फ़िगर करना है और कैसे उसके अंदर वीलैंस पे काम करना है, ये हम आज प्रैक्टिकल वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ, कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और वहीं चल के इसको कॉन्फ़िगर करके देखते हैं। तो चलिए हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और बहुत ही सिंपल सा, जैसे मैंने बोला आपको नेटवर्क मैं डिजाइन करने वाला हूं। तो यहाँ पर जो है हम ले लेते हैं दो कंप्यूटर या चार कंप्यूटर लेंगे हम, दो और ये दो, चार कंप्यूटर ले लिए। लेयर टू स्विचेस ले लेते हैं दो, ये दो लेयर टू स्विचेस ले लिए। एंड उसके बाद में दो स्विचेस हम ले लेंगे लेयर थ्री के, तो ये दो लेयर थ्री के स्विच ले लिए। और फाइनली एक हम ले लेंगे यहाँ पे राउटर, तो ये मैंने यहाँ पे ले लिया राउटर। अब इसको जो है हमने करना है कॉन्फ़िगर। तो चलिए मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूं आपके सामने और फिर इसके आगे जो है कैसे क्या कॉन्फ़िगरेशन करना है और क्या कहां पर रहेगा वो मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो चलिए इसको भी इस तरह से कनेक्ट कर लेते हैं। एंड फाइनली राउटर से हम जो है दोनों को कनेक्ट कर लेते हैं। दी जो मिस्ट्री है वो यहाँ पर है कि राउटर के साथ में हम एक ही लोकल एरिया नेटवर्क को मल्टीपल पोर्ट्स के ऊपर में कनेक्ट कर रहे हैं। तो ये जो है हमारे पास में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो है वो देखने वाली है। तो यहाँ पर हम कंप्यूटर्स ले रहे हैं और इन कंप्यूटर्स को मैं थोड़ा सा इधर इधर कर देता हूं ताकि जो है हम अच्छे से कवर अप कर सके कि कहां पर क्या कॉन्फ़िगरेशन हो रहा है। तो ये हमारा एफ जीरो स्लैश वन है, तो इसको ऊपर कर देते हैं और इसको जो है ओके, ये हमारा एफ जीरो स्लैश वन, तो ठीक है, इसको इस तरह से कॉन्फ़िगर करते हैं। एंड ये हमारा जो है एफ जीरो स्लैश वन है, इसको ऊपर करते हैं और ये हमारा नीचे साइड पे रखते हैं इस प्रकार से, ताकि जो पोर्ट नंबर्स हैं वो हमें क्लियरली दिखते रहें। तो ये कुछ इस तरह से हम इसको रख देते हैं। एंड फाइनली यहाँ पे हम लिख देते हैं कौन सा किस वीलैन के अंदर रहेगा। तो दो वीलैन क्रिएट करेंगे हम यहाँ पे, वीलैन टेन जिसके अंदर आईपी एड्रेस जो है हम यहाँ पे कंप्यूटर को देंगे क्लास सी का टेन डॉट टू देंगे यहाँ पे ten dot two slash twenty four, या आप देखेंगे इसको मैं आगे का थोड़ा सा बताता हूँ आपको, थोड़ा सा ट्विस्ट है इसके अंदर। तो यहाँ पे हम लेंगे VLAN ten again one ninety two one sixty dot ten dot three का जो है हम यहाँ पे नेटवर्क लेने वाले हैं। यहाँ पर जो है हम लेंगे VLAN twenty and VLAN twenty के अंदर ten dot zero dot zero dot two ले लेते हैं। एंड यहाँ पर भी हम लेंगे वीलैन ट्वेंटी एंड उसके बाद में जो है यहाँ पे ten dot zero dot zero dot three जो है वो हम कॉन्फ़िगर करेंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर करेंगे। मैं जरा कलर कोड जो है बैकग्राउंड में इसके सेट कर देता हूँ। तो ये हमारे जो है VLAN 10 वाला रहेगा, तो इसको मैं अलग कलर डिफाइन कर देता हूँ। एंड जो दूसरा है हमारे पास में उसमें एक ग्रीन कलर हम कॉन्फ़िगर कर देते हैं इस तरीके से। तो ये हमारे अलग VLAN में और वो ये अलग VLAN के अंदर रहेंगे। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि कंडीशन ये है कि अगर ये जो राउटर की तरफ में दोनों पोर्ट कनेक्टेड हैं, अगर एक पोर्ट आपका डिस्कनेक्ट होता है तब भी हमारे ये जो inter-vlan routing है वो काम करना चाहिए। तो inter-vlan यानी कि जो राउटिंग है वो हमारी तब भी काम करनी है, दोनों में से कोई भी इंटरफेस डाउन हो जाए या कोई भी हमारा खराब हो जाए, कुछ भी टेक्निकल इश्यूज आ जाए किसी भी पोर्ट के ऊपर, किसी भी कनेक्टिविटी में, तो भी आपका जो डेटा है वो कम्युनिकेशन होता रहना चाहिए। कंडीशन यहाँ पर एक और भी है कि ये जो है हम लेयर थ्री को, ये जो लेयर थ्री के स्विच लिए, हम इसको एज अ लेयर थ्री इस्तेमाल नहीं करेंगे, यानी कि इसके अंदर सिंपल जैसे लेयर टू होता है वैसे ही कॉन्फ़िगर करेंगे। ये पहली जो है आपकी कंडीशन है। दूसरी है राउटर के किसी भी इंटरफेस का अगर डाउन हो जाए तो भी आपका कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश होते रहना चाहिए, राइट। तो चलिए अभी इसको आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग जो है आईटी में काम कर रहे हैं और स्टेप बाय स्टेप जो है पूरा नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप हमारे सेल्फ स्टडी में जाके networking में CCNA, CCNP, network infrastructure, अगर आप सर्वर्स में लाइनक्स और सिस्टम कॉम्बो के अंदर यू कैन सी काफी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप सिक्योरिटी फायरवॉल्स के अंदर जा सकते हैं, web designing, graphic designing, cloud में वीएमवेयर अभी बहुत ही अमेजिंगली जो है अभी फ्रेश रिकॉर्डिंग करके जो इसमें सब अपडेट हुआ है, एंड हार्डवेयर के अंदर जो है हाउ टू बिल्ड पीसी जैसे कोर्सेज के अंदर एनरोल कर सकते हैं और बहुत ही सिंपल से प्राइस के अंदर, मतलब अनबीटेबल प्राइस के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना, तो चलिए इसमें जो है सबसे पहले VLAN 10 और 20 कॉन्फ़िगर करते हैं। तो यहाँ पे मैं एनेबल करता हूँ, लेट मी यहाँ पे चलते हैं, हम VLAN 10 कॉन्फ़िगर करते हैं। इसी प्रकार VLAN 20 कॉन्फ़िगर कर दिया और फिर चलते हैं हम यहाँ से एग्जिट करके, यहाँ से करते हैं एग्जिट और एग्जिट करने के बाद चलते हैं इंटरफेस F zero slash one और इसको जो है हम डिफाइन करते हैं switch port mode trunk, sorry switch port mode access and switch port access VLAN 10। तो ये हमारा VLAN 10 के साथ में रहेगा। सेकंड जो इंटरफेस है which is F zero slash two और ये करेगा switch port mode access and switch port access VLAN 20। तो ये भी हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। एंड तीसरा जो और चौथा पोर्ट है वो हमारे ट्रंक पोर्ट होंगे बिकॉज वो स्विच टू स्विच का कनेक्टिविटी है। तो यहाँ पे हम एग्जिट करते हैं यहाँ से और इंटरफेस रेंज वर्ड का इस्तेमाल करते हैं एफ जीरो स्लैश थ्री से फोर तक और स्विच पोर्ट मोड इसको ट्रंक में डिफाइन कर देते हैं। सो, यहाँ पे हमारा कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो गया। सेकंड पे चलते हैं और बहुत लोगों को जो है यहाँ पे वीलैंस में बहुत कंफ्यूजन होते हैं, तो अभी जो है आप लोग थोड़ा सा और अच्छे से डिटेल में काम करें। इंटरफेस एफ जीरो स्लैश वन में चलते हैं, स्विच पोर्ट मोड एक्सेस करते हैं and switch port access VLAN 10 और इसके बाद में स्विच पोर्ट इंटरफेस पे चेंज करना है, interface F zero slash two and switch port mode access, switch port access VLAN 20। तो यहाँ पे भी चलते हैं, तो ये भी हमारा क्रिएट हो गया। ये सीधा तरीका होता है, इंटरफेस यहाँ से करते हैं एग्जिट एंड उसके बाद में इंटरफेस रेंज वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, F zero slash three and four को ट्रंक पोर्ट में क्रिएट करना है, स्विच पोर्ट मोड ट्रंक में डिफाइन कर देते हैं। So we are done with this configuration. अब इनके ऊपर में भी हमने सिर्फ VLANs एंड इंटरफेस जो है ट्रंक में डिफाइन करना है, दैट्स इट। तो यहाँ पे करते हैं, you can see layer 3 switch है, तो यहाँ पे चलते हैं ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन में VLAN 10 एंड VLAN जो है हमारा 20 कॉन्फ़िगर करेंगे इसके अंदर VLAN 20 एंड यहाँ से जो है हम करते हैं एग्जिट इंटरफेस F0/1 से लेके 3 तक, सॉरी 0 से लेके 3 तक, इसको जो है हमने F zero slash okay range word का इस्तेमाल नहीं करा, सॉरी। तो हम यहाँ पे करेंगे इंटरफेस रेंज वर्ड का इस्तेमाल करते हैं एफ जीरो स्लैश वन से लेके 3 तक and switch port and trunk encapsulation dot one Q and उसके बाद में switch port access, sorry not access, इसको ट्रंक में कन्वर्ट करना है, स्विच पोर्ट मोड एंड इसको ट्रंक में डिफाइन कर देते हैं। We are done with this. So यहाँ पर चलते हैं, इसमें भी हमने VLANs वगैरह कॉन्फ़िगर करने हैं एंड इसको कॉन्फ़िगर करना है। तो नो करते हैं, यहाँ पे एनेबल करते हैं। Let's go into global configuration, interface range word का इस्तेमाल ले लेते हैं। तो यहाँ पे लेंगे हम एफ जीरो स्लैश वन से लेके 3 तक, switch port trunk encapsulation dot one Q and switch port trunk, और ये भी हमने यहाँ पे स्विच मोड मोड का करना था हमने, स्विच पोर्ट मोड ट्रंक। और उसके बाद में VLANs हमने यहाँ पे अभी तक क्रिएट नहीं करे, तो VLAN भी क्रिएट कर देते हैं। तो हम यहाँ पे करेंगे VLAN 10 and finally VLAN 20। सो ये दोनों पे भी जो हमारी रिक्वायरमेंट है as of now as per client वो हमने यहाँ पे कर दी। अब आपको ध्यान यहाँ पे देना है कि यहाँ पर अब दो इंटरफेस हैं, F zero slash zero and F zero slash one. अब इनके ऊपर जो है आपको यहीं से राउटिंग करनी है, आपको लेयर 2 से लेयर 3 से नहीं करनी है। तो अब कंडीशन ये आती है, समस्या यहाँ पर ये आता है, चैलेंज यहाँ पर ये आता है कि आपके ये जो कंप्यूटर्स हैं इन पे आप गेटवे क्या डिफाइन करोगे, राइट। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूं, बाकी आप लोग जो है नेक्स्ट वीडियो के अंदर बने रहें ताकि जो है मैं आप लोगों को पूरा अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन कर सकूं। तो यहाँ पे हम जाएंगे राउटर के अंदर, सबसे पहले जो फिजिकल पोर्ट है उनको तो हमने कर देना है एनेबल। तो हम चलते हैं यहाँ पे इंटरफेस एफ जीरो स्लैश जीरो एंड उसको जाके हमने कर देना है नो शटडाउन। सेकेंड इंटरफेस हमारे पास है एफ जीरो स्लैश वन, इसको भी कर देते हैं हम यहाँ पे नो शटडाउन।
तो नो शटडाउन कर दिया और उसके बाद में हम इनका सब इंटरफेसेस क्रिएट करेंगे दोनों पे, F zero slash zero dot ten जो कि VLAN 10 के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, और यहाँ से एग्जिट करते हैं interface F zero slash zero dot twenty, exit करते हैं। इसी तरीके से F zero slash one zero slash one dot ten and उसके बाद में यहाँ पे जो है एग्जिट करते हैं, फिर वापस चलते हैं interface F zero slash one dot twenty. तो ये हमने यहाँ पे क्रिएट कर देना है। अब आगे का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो हम अलग से करेंगे, बिकॉज आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर करना मेरा जो है मकसद है। तो show IP interface brief command चलाते हैं, यू कैन सी। तो यहाँ पर हमारा हमने 10 20 10 20 दोनों साइड पे दोनों इंटरफेस पे सब इंटरफेसेस क्रिएट कर दिए। तो अभी जो है यहाँ पर हम किसी भी एक सिंगल इंटरफेस पे, लाइक ये जो है आपका वन वाले पे, टेन वाले पे एंड ट्वेंटी वाले पे कॉन्फ़िगर करके देता हूं आईपी। तो लेट्स सी, यहाँ पे आपको दिमाग लगाना है। इसके बाद एफ जीरो स्लैश जो जीरो है डॉट टेन है, इसको हमने सबसे पहले क्या करना है, encapsulate dot one Q ten and इसमें आईपी एड्रेस देना क्लास ए का, सॉरी VLAN 10 का, which is ten dot one two five five two five five and two five five dot zero, और इसको नो शटडाउन कर देते हैं। हालांकि वर्चुअल इंटरफेस है तो कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहां से हम करते हैं एग्जिट। इसके बाद में हमने सेकंड जो इंटरफेस है which is F zero slash one, okay zero वाले में कर दिया मैंने, ऊपर वाले में यू कैन सी जीरो वाले में करा, तो यहाँ पर भी जीरो का ही इस्तेमाल कर लेता हूँ। uh, तो यहाँ पे हम कर लेते हैं interface F zero slash zero dot twenty और उसके बाद हम इसको एनकैप्सुलेट करेंगे डॉट वन क्यू ट्वेंटी से एंड आईपी एड्रेस हम डिफाइन करेंगे ten dot zero dot zero dot one two five five dot zero dot zero dot zero. तो ये हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया है। अब जो है हम इन कंप्यूटर्स के ऊपर में आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर देते हैं। यहाँ पे रहेगा आपका ten dot ten dot zero ten dot zero dot zero dot three and gateway रहेगा ten dot zero dot zero dot one. तो ये हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। इसी प्रकार हम यहाँ पे VLAN 20 का 10 का जो आईपी है विच इज यहाँ पे देना है ten dot three and one ninety two one zero ten dot one. तो ये भी हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। दूसरे वाले पे और यहाँ पर जाकर जो है ये हम कॉन्फ़िगर करते हैं आपका 10 का, सॉरी यहाँ पे 10 का आईपी रहेगा ten dot zero dot zero dot two and ten dot zero dot zero dot one. तो ये हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। और यहाँ पर हम चलते हैं और one ninety two one sixty dot ten dot two and one ninety two one sixty eight dot ten dot one ये हमने कॉन्फ़िगर कर दिया। अब मैं इनको आपस में पिंग करवा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ से हम पिंग करते हैं one ninety two one sixty eight dot ten dot one को पिंग करते हैं तो यू कैन सी हमें रिप्लाई आ रहा है, इवन दो मैं टेन के नेटवर्क में हूं। एक बार वापस चेक करवा दूं, यहाँ पे यू कैन सी टेन के नेटवर्क में हूं और हमारा रिप्लाई आ रहा है। यहां पर ऐसे तो कोई चैलेंज नहीं है। द चैलेंज इज अभी हमने जो यहां पर कॉन्फ़िगर करा है, इस इंटरफेस पे आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करा है, तो अब मैं क्या करता हूं, इस इंटरफेस को आपके सामने डाउन कर देता हूं, तो उसके बाद जो है देखना है कि हमें रिप्लाई आता है या नहीं। तो लेट्स uh, चलते हैं हम एफ जीरो स्लैश जीरो के अंदर और इसको मैं कर देता हूं सॉरी शट डाउन। इसको मैंने कर दिया शट डाउन। मान लीजिए ये हमारा नेटवर्क डाउन हो गया। अब ये नेटवर्क डाउन हो गया जिसपे आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर्ड है। तो चलिए अभी पहले पिंग आ रहा था, अब पिंग आना बंद हो गया। तो हमारी जो कंडीशन है वो ये है कि कोई भी इंटरफेस डाउन हो जाए स्टिल आपका कम्युनिकेशन एनेबल रहना चाहिए। So that is the priority. So अब आपको जो है यहां पर देखना ये है, दिमाग ये लगाना है कि हम किस तरीके से कॉन्फ़िगर करेंगे। अगर किसी को भी आइडिया है इसके बारे में, so do let me know in the comment section and definitely next video के अंदर जो है हम इसको मैं आपको कॉन्फ़िगर करके भी दिखाऊंगा और क्या कॉन्सेप्ट इसके अंदर इस्तेमाल करना है उसको भी मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। हालांकि ये जो आईपी एड्रेसेस यहाँ पे लिखे गए हैं, आप इनमें कोई चेंजेस करना चाहते हो you are free to do that, but यहां पर इंटरफेस की कंडीशन वही रहेगी, एक भी डाउन हो गया तो दूसरे से कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होते रहना चाहिए, राइट। सो अगर आप इस तरह के कुछ बोनस वीडियोस जो हैं वो आप लेना चाहते हैं, बोनस लैब लेना चाहते हैं, तो उसके लिए जिसमें इससे भी एडवांस जो है कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को बताने हैं, तो अगर आप वो जो है सीखना चाहते हैं और नेटवर्क के एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, सो आप जो है हमारी वेबसाइट पे जाके यहाँ पे सेल्फ स्टडी के अंदर ccna में एनरोल कर सकते हैं। ccna के अंदर आपको सेल्फ स्टडी के अंदर एक नया टैब मिलेगा जिसके अंदर रहेगा, जिसका नाम रहेगा बोनस। बोनस में आपको जो है इस तरह की बहुत यूनिक यूनिक जो यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है, कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, ऐसी लैब्स जो है जो real scenarios, real IT infra के अंदर जो है आपको अटकाती हैं और आपको जो है Network Engineer ccna करने के बाद भी जो है समझ में नहीं आता अब क्या किया जाए, तो ऐसी लैब्स जो है मैं आपको उसके अंदर प्रोवाइड करने वाला हूं, सो दैट कि आप एकदम networking के अंदर एक्सपर्ट जो है वो बन सके। तो चलिए गाइज, मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then stay safe, good bye.